Hey everyone, good morning. तो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आप सभी का स्वागत करती हूँ फिर से एक बार मेरे चैनल lifeofnira में। तो ये सुबह के हो रहे हैं पाँच और आज एकदम परफेक्ट टाइम पे नींद खुला है। और सबसे अच्छी बात ये रही है कि जैसे मैं तीन चार दिन से डेली कोशिश कर रही हूँ कि मॉर्निंग में जल्दी उठूँ, बट क्या होता था ना कि उठने के बाद भी काफ़ी नींद नींद लगता था, फ्रेश नहीं लगता था। बट आज एकदम फ्रेश नींद खुली है, बिल्कुल नींद नहीं लग रहा है, लग रहा है कि जैसे मैं काफ़ी टाइम पहले उठ चुकी हूँ। इतना अच्छा लग रहा है, फ्रेश लग रहा है। और अभी गर्मियाँ आ रही है ना तो मॉर्निंग में बहुत अच्छा लगता है। तो अभी मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम है, ज़्यादा टाइम है मतलब अभी आठ बजे बच्चों के स्कूल है, तो उसके पहले अभी मेरे पास दो घंटा ऑलमोस्ट है। तो दो घंटे में मैं अपने घर के क्लीनिंग, डस्टिंग और जो नाश्ता बनाना है बच्चों के लिए, जो टिफ़िन बनाना है वो भी मैं आराम से रेडी कर सकती हूँ, क्योंकि जो नाश्ता बनाना था उसका प्रिपरेशन मैंने रात में ही कर लिया था, तो बस जाके किचन में लगना है। और इधर क्लीनिंग डस्टिंग डस्टिंग भी फटाफट हो जाएगी क्योंकि अभी सब सोए हुए हैं, बच्चे भी सोए हुए हैं, पतिदेव भी सोए हुए हैं। बस हाँ, एक बात का ख्याल ये रखना होगा कि मैं जो भी काम कर रही हूँ या करूँगी बिल्कुल धीमे ऐसे करना है, बिल्कुल कोई आवाज़ नहीं करना है, नहीं तो सबकी नींदें डिस्टर्ब हो जाएगी। और सुबह सुबह की नींद बहुत अच्छी रहती है, मतलब बहुत अच्छी आती है सुबह की नींद, और मेरे चलते किन्हीं की नींद डिस्टर्ब हो जाए वो बिल्कुल अच्छा नहीं है। और अभी टाइम भी है तो इतनी जल्दी ये लोग उठ के करेंगे क्या, तो इसीलिए बिल्कुल धीमे से धीरे से काम करना है। तो चलिए उसके बाद उठाते हैं माइक्रोफाइबर ग्लव्स और इसे पहनते हैं हाथ में, और साथ में लेते हैं कोलिन, और लाइन से जितने भी फर्नीचर हैं उन्हें फटाफट क्लीन कर लेते हैं। अच्छा, सुबह की सबसे अच्छी बात यह है ना कि सुबह में आप जो भी काम करो बड़े अच्छे से और बड़े अच्छे मन से होता है, इसलिए जल्दी भी शायद हो जाता है, क्योंकि सुबह में मन आपका बहुत शांत रहता है, घर में भी बहुत शांति छाई रहती है, और घर के बाहर भी जो शोर शराबा हमें दिन भर तंग करते हैं वो बिल्कुल नहीं होता है। तो ये चीज़ सुबह में नहीं रहती है, तो ये एक बहुत बड़ी खासियत है कि सुबह अच्छे मन से, शांत मन से, शांत वातावरण में आराम से अपना काम करते चलो। तो चलिए, मैंने एक उठाया था माइक्रोफाइबर, क्या ग्लव्स बोलेंगे उसे, मैंने हाथ में डाला है, और कोलिन जो कि मेरा फेवरेट है वो मैंने उठाया है। और एक लाइन से जितने भी फर्नीचर है उन सबको मैं पोंछते जा रही हूँ, क्योंकि झाड़ू लगाने से पहले सबसे पहले आप डस्टिंग कर लो तो वो ज़्यादा अच्छा है। थोड़े बहुत जो गंदे गिरने हो या जो भी बहुत निकलने हो वो निकल जाते हैं, उसके बाद फिर आराम से आप झाड़ू लगा के सारे गंदे एक साथ निकाल दो। तो वही जितने भी फर्नीचर एक लाइन से हैं सब में मैं एक बार हाथ घुमा दे रही हूँ। ये मेरा डेली का है, इसलिए इसमें ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं जाता है। ऐसा नहीं है कि वीक में एक बार कर रही हूँ या पंद्रह दिन में एक बार कर रही हूँ तो बहुत ज़्यादा टाइम लगना है। डेली एक बार मॉर्निंग में जितने भी घर में जो भी फर्नीचर है या जो भी डेकोरेटिव आइटम है सब में एक बार मैं हाथ घुमा देती हूँ, सबको एक बार अच्छे से पोंछ लेती हूँ। तो सारा हमेशा क्लीन ही और चमचमाते ही रहता है, इसलिए इसमें ज़्यादा टाइम नहीं जाता है। पूरे घर को भी मैं मिला के बोलूँ तो पाँच मिनट से भी कम मुझे टाइम लगते हैं इन्हें साफ़ सुथरा करने में, डस्टिंग करने में, क्योंकि ज़्यादा गंदे रहते नहीं है तो ज़्यादा टाइम लगना नहीं है। जब ज़्यादा गंदे रहते हैं तब आपको ज़्यादा टाइम लगता है।
नहीं तो ऐसे बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। तो वही मैंने बारी बारी जितने जो फर्नीचर थे, जो डेकोरेटिव आइटम था, सबको मैंने पोंछ लिया है। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारा बाहर एंट्रेंस का एरिया रहता है, वो साफ़ सुथरा रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि माँ लक्ष्मी का जब हमारे घर में प्रवेश होता है तो वो बाहर से ही अंदर की ओर आती हैं तो बाहर ही हमारा गंदा रहेगा तो हम अंदर कितना भी चमका ले कोई फ़ायदा नहीं है। और ख़ासकर बाहर में जो ये सूर्य वाला एरिया रहता है, उसे तो ख़ासकर अच्छे से सेट करके रखना चाहिए, क्योंकि चप्पल चप्पल जूते इधर इधर उधर रहते हैं या उल्टे पड़े हुए रहते हैं तो वो बिल्कुल शुभ नहीं माना जाता है। तो ये चीज़ पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उठते के साथ सबसे पहले तो आप जो बाहर अपना एंट्रेंस एरिया है उसे साफ़ कर लो। अगर आँगन है तो बाहर पानी छीड़, छिटक लो, गोबर उबर से लीप दो तो बहुत अच्छा रहता है। तो डस्टिंग पूरी हो गई थी। घर के बाहर जो एंट्रेंस एरिया है उसे भी मैंने अच्छे से सेट कर दिया था। जो सूर्य में जो भी चप्पल जूते डालने थे या जो चप्पल जूते इधर बिखरे पड़े हुए थे उन्हें सब मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रख दिया था। और अब बारी थी झाड़ू लगाने की, क्योंकि जब ये सब सारे काम हो गए हैं तो बस बचता है झाड़ू पोछा। तो इसमें मैं लेट बिल्कुल नहीं करने वाली थी, क्योंकि अभी भी सब सोए हुए हैं और मेरे पास अभी एक घंटा है, तो इतने में मैं फटाफट झाड़ू पोछा करके चलती हूँ नाश्ता बनाने। तो झाड़ू पोछा हो गया था, तो उसके बाद अब मैं आ गई हूँ नाश्ता बनाने। तो रात में मैंने सुबह की सब्ज़ी के लिए आलू को बॉईल करके रखा था और थोड़े से चने थे उन्हें भिगो दिए थे। तो आलू चना आज मैं बनाऊंगी। आलू चना सब्ज़ी सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी है। रोज़ एक ही तरह की सब्ज़ी खा खा के बोर हो जाते हैं ना, तो बीच में कभी सोयाबीन बना लेती हूँ, कभी चने भिगो लेती हूँ उनकी सब्ज़ी बना लेती हूँ, तो कभी छोले बना देती हूँ और कभी बेसन का कुछ बना ली हूँ। ऐसे करके मिक्स करके बनाती हूँ तो सब बोर भी नहीं होते, बड़े आराम से खाते भी हैं। तो वही, तो चलिए फटाफट सब्ज़ी बना लेते हैं। उसके बाद मुझे रोटी भी बनानी है, बच्चों को उठाना है। बच्चों मतलब सिर्फ प्रीत का है स्कूल, युग का मतलब एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, उसकी छुट्टियाँ चल रही हैं, तो प्रीत को उठाना है, फिर उसके बाद नाश्ता लगाना है, लंच करना है, बहुत सारे काम है अभी। उसके बाद फिर मुझे नहाने भी जाना है, क्योंकि मॉर्निंग के सारे काम तो मेरे हो गए हैं, बस नाश्ता बना के मैं फटाफट नहाने चली जाऊंगी। लेकिन उससे पहले सबसे पहले किचन का काम ख़त्म करती हूँ। तो चलिए फटाफट सब्जी बैठाती हूँ। तो इंडक्शन में मैंने सब्जी कुकर बैठा दिया, क्योंकि कुकर में सब्जी फटाफट होनी है। और इधर मसालों की तैयारी करें तो मसालों में मैंने डाला है प्याज फ़ोरन और अदरक लहसुन टमाटर और लाल मिर्चा का पेस्ट, वो मैंने बना लिया है। तो सबसे पहले मसालों को अच्छे से फ्राई कर दिया था और जब मसाले बहुत अच्छे से फ्राई हो गए, अच्छे से खुशबू आने लगी, उसके बाद मैंने उसमें चना आलू जो मैंने भिगोए थे वो डाल दिए हैं। और अच्छा, चना के साथ मैंने यहाँ वाइट वाले मटर ऐड किए थे, क्योंकि चने थोड़े से ही थे तो मैंने मटर थोड़ा सा ऐड कर दिया, तो उसकी क्वांटिटी ठीक हो गई, नहीं तो फिर सिर्फ आलू ही दिखते हैं आलू चने की सब्ज़ी में। तो अभी वो एकदम परफेक्ट है। तो चलिए सब्ज़ी मेरी यहाँ बनकर रेडी थी और मुझे बनानी थी अभी गर्मा गर्म पूरियाँ। और आज ऐसा हुआ है कि रिफाइंड तेल ख़त्म था, तो फिर मतलब थोड़ा सा था, ज़्यादा नहीं था, तो अभी मुझे सरसों तेल से ही पूरियाँ छाननी पड़ रही है। वैसे सरसों तेल हेल्थ के लिए ख़राब नहीं होता है, रिफाइंड तेल से तो अच्छा ही होता है।
तो बट हाँ कि हमेशा हमारी आदत हो गई है कि रिफाइन तेल में ही कुछ भी फ्राई करने का हो तो रिफाइन तेल में ही फ्राई करते हैं। बट आज मैं सरसों तेल यूज कर रही हूँ, बट अच्छा लग रहा है, मतलब वैसा नहीं लग रहा है ख़राब। पहली बार मैं भी ट्राई कर रही हूँ पूड़ियाँ। ऐसे देखिए धुसका उसका मैं बनाती हूँ तो सरसों तेल में ही बनाती हूँ, बहुत टेस्टी लगता है, आप भी एक बार बना के देखना। बट पूड़ी पहली बार सरसों तेल में फ्राई कर रही हूँ क्योंकि रिफाइन तेल है नहीं और इतनी मॉर्निंग में दुकान नहीं खुला है कि जाके मैं रिफाइन तेल लेके आऊँ या इन्हें भेजूँ। तो इससे अच्छा है कि जो आपके पास अवेलेबल है आप उसी से काम चला लो। तो सरसों तेल से मैंने पूड़ियाँ बना ली, बट ऐसा नहीं है कि कुछ भी ख़राब लगा या कुछ भी इन्होंने खाया, जैसे ये भी अभी खा रहे हैं, बच्चों ने भी खाया तो सबने कहा कि अच्छा ही लग रहा है, ख़राब नहीं लग रहा है। और सरसों तेल से देखिए कुछ वैसा इफेक्ट भी नहीं होता, मतलब हानि तो नहीं पहुँचती है हमारी बॉडी को। तो वो एक अच्छी चीज़ है कि ये नहीं कि सरसों तेल से बनाया और कुछ गलत हो गया, तो ऐसा नहीं है। तो बहुत अच्छा रहा। और उसके बाद सब चीज़ का टाइम पे हो गया था, प्रीत भी स्कूल निकल गया था। उसके बाद मेरा काम तो ऑलमोस्ट डन ही था, तो फिर मैंने नहा लिया था। और सबसे अच्छी बात रही कि पूजा आज घर में एकदम सुबह सुबह अच्छे से हो गया और बहुत अच्छा लग रहा था। नहीं तो इधर मतलब सर्दियों के दिन में थोड़ी सी लेट उठ रही थी तो पूजा करने में भी दस दस बजे जा रहे थे, बट आज एकदम टाइमली हो गया पूजा, तो बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि घर में पूजा पाठ जो होता है ना एकदम सुबह सुबह हो जाए ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए आज सुबह उठने का सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ कि काम मेरे एकदम टाइमली डन हो गए और अभी बज रहे हैं नौ और मेरे पास अभी टाइम ही टाइम है, मतलब इत्मीनान से मैं सब कुछ आराम से कर सकती हूँ। क्योंकि सबसे बड़ा काम रहता है, आप मानो या ना मानो, घर में झाड़ू पोछा करना, वो अगर हो जाए ना तो आप पूरे दिन निश्चिंत रहते हो। तो इसी के साथ अब टाइम हो गया था इस ब्लॉग को यहीं एंड करने का। तो चलिए मैं करती हूँ इस ब्लॉग को यहीं एंड और उम्मीद करती हूँ कि आज का ब्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगा हो तो फटाफट लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल में अगर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय और आप सब अपना ख्याल रखिएगा।